नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel GK mania पर। आज के वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा 25 सितंबर के current affairs. और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। साथ के साथ बगल में दी हुई बेल के आइकन को जरूर दबाइए, ऑल पे सेट करिए ताकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। चलिए देखते हैं आज का पहला सवाल। निम्न में से किस मंत्रालय ने door to door COVID-19 vaccine लगाने की मंजूरी दे दी है? आपके विकल्प हैं शिक्षा मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय या फिर सूचना और प्रसारण मंत्रालय। इस सवाल का सही जवाब है स्वास्थ्य मंत्रालय। स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में door to door COVID-19 vaccine लगाने की मंजूरी दे दी है, जिसके तहत अब लोगों को घर घर जाकर वैक्सीन लगाई जाएगी। अब तक देश में लगभग 66% आबादी को टीके की कम से कम एक खुराक दे दी गई है और 23% आबादी का पूरी तरह टीकाकरण हो गया है। सवाल नंबर 2, रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सेना के लिए कितने अर्जुन टैंक का ऑर्डर दिया है? आपके विकल्प हैं 58, 78, 118 एंड 128। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 118। रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में भारतीय सेना के लिए 118 युद्धक टैंक अर्जुन MK-1A का हैवी व्हीकल फैक्ट्री चेन्नई को इसका ऑर्डर दिया है, जिसकी कीमत 7,523 करोड़ रुपए है। यह अर्जुन टैंक का नया संस्करण है। इसे बेहतर नई सुविधाओं और अधिक स्वदेशी उपकरणों के साथ बनाया गया है। चलिए देखते हैं तीसरा सवाल। लद्दाख में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कौन सा हिमालयन फिल्म फेस्टिवल शुरू हुआ? आपके विकल्प हैं पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा। इस सवाल का सही जवाब है पहला। लद्दाख में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में लेह में पहला हिमालयन फिल्म फेस्टिवल शुरू हुआ है, जिसका उद्घाटन केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण तथा खेल और युवा मामलों के मंत्री अनुराग ठाकुर ने किया। यह हिमालयन फेस्टिवल 5 दिनों तक चलेगा। अगला सवाल, निम्न में से किस संघ ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक क्रेटर का नाम आर्कटिक खोजकर्ता मैथ्यू हेनसन के नाम पर रखा है? आपके विकल्प हैं नासा, इसरो, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ या फिर यूनाइटेड नेशन। इस सवाल का सही जवाब है अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर एक क्रेटर का नाम आर्कटिक खोजकर्ता मैथ्यू हेसन के नाम पर रखा है। यह हेसन क्रेटर डे गेरेलाचे और सेवरड्रूप क्रेटर के बीच स्थित है।
सवाल नंबर 5, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन बनाया गया है? आपके विकल्प हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर या लद्दाख। इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी, हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में राज्य के लाहौल स्पीति जिले के काजा में हाल ही में स्थायी पर्यावरण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से विश्व का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन बनाया गया है। इसे गो ईगो नेटवर्किंग कंपनी ने स्थापित किया है। यह चार्जिंग स्टेशन पर्यावरण की रक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। देखिए अगला सवाल, संयुक्त राष्ट्र की खाद्य एजेंसी के प्रमुख डेविड बेसली के मुताबिक किस देश में वर्तमान में 16 मिलियन लोग भुखमरी की ओर बढ़ रहे हैं? आपके विकल्प हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यमन या तजाकिस्तान। इस सवाल का सही जवाब है यमन। संयुक्त राष्ट्र की खाद्य एजेंसी के प्रमुख डेविड बेसली के मुताबिक यमन में वर्तमान में 16 मिलियन लोग भूखमरी की ओर बढ़ रहे हैं। यहाँ लाखों लोगों के भोजन के राशन में अक्टूबर 2021 में कटौती की जाएगी, जब तक कि नई फंडिंग वहां नहीं पहुंच जाती। देखिए अगला सवाल, इनमें से किस राज्य के पूर्व राज्यपाल YS Dadwal का 70 साल की उम्र में निधन हो गया? इस सवाल का सही जवाब है अरुणाचल प्रदेश। ये अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल थे। देखिए इस सवाल की व्याख्या। अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल और दिल्ली पुलिस के पूर्व प्रमुख YS Dadwal का हाल ही में 70 साल की उम्र में निधन हो गया है। वे 1974 बैच के IPS अधिकारी थे। वे 2007 में दिल्ली पुलिस आयुक्त बने और 2010 में उन्होंने सशस्त्र सीमा बल के महानिदेशक की जिम्मेदारी संभाली थी। देखिए आज की वीडियो का अंतिम सवाल, हाल ही में किसने पहली इन पर्सनल समिट शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? आपके विकल्प हैं Ramnath Kovind, Joe Biden, Scott Morrison या फिर योशिहिदे सुगा। और इस सवाल का सही जवाब है जो बिडेन। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बिडेन ने पहली इन पर्सनल समिट शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है। यह क्वाड सम्मेलन भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान का समूह है।
यह पहली बार व्यक्तिगत रूप से मिलने वाली क्वाड मीट भी होगी। तो दोस्तों, यदि आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप अपना जीके का पोर्शन बहुत स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आज के वीडियो का लाइक एम मात्र 500 लाइक का रखा गया है, तो मुझे पता है आप सभी मिलके 500 लाइक का एम पूरा कर देंगे। और सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए ताकि आपको आने वाले प्रतियोगी परीक्षाओं में जीके की तैयारी में बहुत ज़्यादा हेल्प हो सके हमारे वीडियोज़ के माध्यम से। Thank you so much.